Good morning my dear friends, आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं ग्रामर से रिलेटेड कुछ यहाँ पे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के जरिए हम सीखेंगे यहाँ पे कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग मेथड। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने साथियों के साथ भी शेयर कर सकते हैं। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आपको वीडियोज पसंद आती हैं। ठीक, पहले नंबर का क्वेश्चन हमारे पास है, can you imagine that she has thirty five pair of shoes, no error, we are to find error. हमें एरर ढूंढना है, कौन से पार्ट में जो है एरर है यानी कि मिस्टेक है वो हमें ढूंढनी है। पहले नंबर का हमारे पास जो सेंटेंस है उसमें कैन यू इमेजिन, क्या आप कल्पना कर सकते हैं, क्या आप इमेजिन कर सकते हैं कि she has thirty five pair of shoes. अब बात करें पहला वाला जो हमारे पास जो हमें यहाँ पे दे रखा है क्लॉज, ये इंटेरोगेटिव है और इंटेरोगेटिव क्लॉज के साथ दूसरा जो क्लॉज आएगा वो क्या आता है, वो पॉजिटिव आता है। तो ये तो ये चीज़ तो हमारी बिल्कुल एकदम एक्यूरेट है, सी है जा रहा है, हैज सी नहीं आ रहा है। ठीक है, अब रही बात थर्टी फाइव पेयर ऑफ शूज कह रहा है, नो एरर, एरर कौन से पार्ट में? देखिए एरर की अगर बात करें तो एरर है यहाँ पे पेयर में, किसमें है? पेयर में। पेयर की जगह क्या होना चाहिए? पेयर से होना चाहिए। क्या होना चाहिए? पेयर से होना चाहिए। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, थर्टी फाइव की जब बात आ रही है तो पेयर्स ऑफ शूज होगा ना, तो करेक्ट आंसर इसका अगर बताएं तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ये थर्ड पार्ट में हमारे पास, तो पार्ट नंबर थर्ड यानी कि ऑप्शन नंबर सी में हमारे यहाँ पे एरर है। क्वेश्चंस का लेवल आपको पसंद आए तो ज़रूर एक लाइक कीजिएगा, फिर से कह रहा हूँ क्योंकि आप लाइक करना भूल जाते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ आप नहीं करते हैं, लेकिन आप वीडियो वॉच करते करते ये भूल जाते हैं कि आपका एक लाइक भी हमारे लिए मायने रखता है। दूसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, देख सकते हैं all the information is wrong, all the information is wrong, error बताना है। इसके साथ साथ हम जो है यहाँ पे L T, Uttarakhand LT की बात करें तो इंग्लिश लिटरेचर से रिलेटेड वीडियोज भी अपलोड कर रहे हैं। एक अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है ग्रामर और जो है लिटरेचर पे आधारित जो Uttarakhand LT का जो जितना भी कोर्स है उससे रिलेटेड। और पार्ट वन में आप देखिए हर एक टॉपिक को कवर कर रहे हैं और ऐसे टॉपिक्स को कवर कर रहे हैं जो आपको शायद यूट्यूब पे भी कहीं पे नहीं मिलेंगे, तो आप उन वीडियोज़ को भी वॉच कर सकते हैं। ठीक है, रही बात हमारे कुछ साथी कह रहे थे कि अलग से प्लेलिस्ट यूनिट वाइज प्रोवाइड कर दे तो बेहतर होगा, तो मैं आपको देखिए यहाँ पे क्लियरली वो करना चाहूँगा क्योंकि अलग से अगर इतनी प्लेलिस्ट हम बनाएंगे यूनिट वाइज तो चैनल में ऑलरेडी इतनी प्लेलिस्ट बना रखी हैं तो वो काम पॉसिबल नहीं है। उसके लिए एक चीज़ मैं अपनी तरफ से एक सजेशन दे सकता हूँ, अगर आप जब प्रिपरेशन कर रहे हैं आपको दिक्कत आ रही है तो आप एक जो है अपनी नोटबुक बना लीजिए, उसमें आप L T Uttarakhand LT के जितने टॉपिक हैं या उसमें भी नहीं बना पा रहे हैं, जो आपका सिलेबस है उसी में आप उस टॉपिक को टिक कर लीजिए कि इससे रिलेटेड वीडियो आपने देख लिए। अगर आप अलग से वो बना लेते हैं नोटबुक में तो वहाँ पे आप टिक कर लीजिए कि, और उसके बाद लिख दीजिए एक बार हमने इस टॉपिक को कर लिया, तो उसके बाद कम से कम दो या तीन बार अगर आप उस टॉपिक को करते हैं उससे रिलेटेड जो क्वेश्चंस बताए गए हैं तो उन क्वेश्चंस पे आपकी कमांड हो जाएगी। अगर उनसे उन क्वेश्चंस में से वहाँ पे कुछ पूछा जाता है या एक्सप्लेनेशन जो दिया गया है वहाँ से अगर क्वेश्चन बनता है तो आप इजीली कर पाएंगे। ठीक, ये आ, मेरा अपना एक्सपीरियंस है और किसी भी टॉपिक को अगर वो कर रहे हैं तो उसको कम से कम उसका रिवीजन जरूर करें।
दूसरा क्वेश्चन आप देख सकते हैं ऑल द इंफॉर्मेशंस। अब देखिए यहाँ पे इंफॉर्मेशंस था, ठीक है, क्वेश्चन में अगर बात करें तो यहाँ पे इंफॉर्मेशंस भी था, इज रॉन्ग नो एरर। अब बताना है कि इसमें एरर कहाँ पे है। अब आप तो समझ ही गए होंगे इंफॉर्मेशन से कोई वर्ड नहीं होता, ठीक है। तो अगर बात करें तो पार्ट टू में एरर है, किसमें एरर है, पार्ट टू में है। अब देखिए मैंने इससे पहले वाली वीडियो में भी जिसमें पार्ट्स ऑफ स्पीच से रिलेटेड क्वेश्चन बताए थे, उसमें मैंने बताया था जिस वर्ड के अंत में क्या आ जाए हमारे पास, टी आई ओ एन आ जाए, एस आई ओ एन आ जाए, एम ई एन टी आ जाए, इसके अलावा सिप आ जाए और हुड आ जाए, इसके अलावा हमने बताया था टी वाई आ जाए, टी यू आर ई आ जाए, ठीक, इस टाइप के आपको कहीं पे देखने को मिल जाए, एन ई डबल एस आ जाए, तो ये सारे के सारे तो पहली चीज़ तो आप इनको सीधे नाउन मानिए, ठीक। आप 99% अगर कहीं पे एक्सेप्शन वाला केस ना हो जाए तो 99% मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ ये सब नाउन की पहचान है, ये सफिक्स मिलेंगे। देखिए इंफॉर्मेशन, रेगुलेशन, एप्लीकेशन, ठीक है, comparison, pension, tension, arrangement, management, ship, relationship, dictatorship, इस टाइप से, ठीक है, hood, brotherhood, childhood, community, society, capture, signature, ठीक, इस टाइप से नेचर, कैप्चर वर्ब में भी हो जा आ जाता है। मैंने कहा कि यूज आप पे डिपेंड करता है कि कैसे यूज कर रहे हैं। हैप्पीनेस, ठीक, केयरफुलनेस, केयरलेसनेस, इस टाइप के वर्ड। अब ये जहाँ पे आते हैं ये नाउन तो हैं, लेकिन नाउन में भी अगर बात करें फाइव टाइप के जो नाउन है, मैंने वीडियो एक अलग से उसकी वीडियो बनी हुई है, अगर टाइप्स ऑफ नाउन भी आपको सीखना है तो उस पर जा सकते हैं, बहुत ईजी वे में समझाया गया है। एब्स्ट्रैक्ट नाउन की एग्जाम्पल हैं, ये किसके हैं, एब्स्ट्रैक्ट। एब्स्ट्रैक्ट क्या होता है, जिसको अगर हम उसमें साइकोलॉजी की भाषा में भी बात करें तो अमूर्त होता है। अमूर्त का मतलब मूर्त को हम देख सकते हैं, मूर्ति को हम देख सकते हैं, लेकिन अमूर्त को हम नहीं देख सकते। जिनको हम देख नहीं सकते, जो अमूर्त जिन जिनको हम बोल रहे हैं एब्स्ट्रैक्ट जो नाउन होते हैं, इनके प्लूरल नहीं बनते हैं, ठीक है। इंफॉर्मेशंस नहीं होता है, पीस ऑफ इंफॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो इस टाइप से आप ध्यान रखिएगा, जो ये वर्ड हैं इनके प्लूरल नहीं बनते हैं, तो इसलिए हमारा जो है एरर किस में है, पार्ट टू में है, और बी ऑप्शन हमारा इसमें करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, आप देख सकते हैं the practices of the Hindi, practices of the Hindi exercise varies from that of mathematics. That of का यूज क्यों हो रखा है, अब देखिए बहुत से साथी हमारे क्या करते हैं, practices of Hindi exercise varies from, varies from mathematics कर देंगे। मैथमेटिक्स से वेरी नहीं करती हैं, वेरी करना वेरिएशन होना, आपने सुना होगा वर्ड वेरिएशन होना, वेरिएशन का मतलब होना अंतर होना। जैसे आपने सुना होगा वेरिएबल चर, तो क्या होगा, यानी कि वेरी करना चेंज होते रहना, वेरी करना क्या करना, चेंज होना। तो हिंदी की एक्सरसाइज क्या करती है, वेरी करती है, मैथमेटिक्स की एक्सरसाइज से करती है, ना कि मैथमेटिक्स से करती है। जैसे क्लाइमेट वाले में भी आपने देखा होगा, the climate of Haldwani is varies, अगर आप कहें फ्रॉम देहरादून।
नहीं होगा, फ्रॉम देहरादून नहीं होगा, फ्रॉम दैट ऑफ देहरादून होगा। क्योंकि जब हल्द्वानी के अगर उसकी बात करें, हम किसकी बात कर रहे थे यहाँ पे, हमने टेम्परेचर की बात की, तो टेम्परेचर है, टेम्परेचर की तुलना टेम्परेचर से होगी, ना कि किसी सिटी से। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। यहाँ पे भी जो एक्सरसाइज है, हिंदी की वो नहीं हो रही है, हिंदी की एक्सरसाइज जो है वो उसकी, उसका कंपैरिजन हो रहा है दैट ऑफ मैथमेटिक्स की, यानी कि द एक्सरसाइज ऑफ मैथमेटिक्स कहने का मतलब है। अब इसमें हमें बताना है एरर कौन से पार्ट में है। दी प्रैक्टिसेस, देखिए पहला ही हमारे पास जो वर्ड है प्रैक्टिसेस नहीं होता है, प्रैक्टिस होता है। क्या होता है? प्रैक्टिस होता है, प्रैक्टिसेस नहीं होता है। ये क्या है? नाउन है। जिसमें सी आता है वो नाउन है, और जिसमें एस ई आता है, इसी में अगर हमें ऐसा वर्ड मिल जाए, ध्यान दीजिएगा इन दोनों में क्या अंतर है। अगर आप ऑलरेडी जानते हैं तब तो अच्छी बात है, अगर आपको नहीं आता है कुछ आपको नया सीखने को मिल रहा है, एक लाइक जरूर कीजिएगा, क्योंकि वीडियो वॉच करते करते आप भूल जाते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप नहीं करते, लेकिन आप कहीं ना कहीं इतना रम जाते हैं या देखने में वीडियोज़ को, उसके बाद आप भूल जाते हैं कि आपका एक लाइक भी हमारे लिए बहुत मायने रखता है। तो प्रैक्टिसेज में देखिए, प्रैक्टिस यहाँ पे प्रैक्टिस और प्रैक्टिस, इसमें सी आ रहा है, इसमें एस आ रहा है। जिसमें सी आए वो नाउन होगा, वो क्या होगा? नाउन होगा, और जिसमें एस आ जाए वो वर्ब होगा। ऐसे ही आप देखिए, आपने ये भी देखा होगा एडवाइस, एक एडवाइस ये है और एक एडवाइस ये वाला है, ठीक है। ये एडवाइस है नाउन और ये है वर्ब। तो आपको कहाँ पे नाउन का यूज करना है, कहाँ पे वर्ब का यूज करना है, ये आप बेहतर जानते हैं। ये पार्ट्स ऑफ स्पीच में ही पता चलता है। अगर पार्ट्स ऑफ स्पीच का नॉलेज आपको है तो आप इजीली इसको कर पा रहे होंगे। तो इसमें जो एरर हो जाएगा हमारा, एरर कौन से पार्ट में हो जाएगा? प्रैक्टिसेज, यानी कि पार्ट वन में एरर है। Option number A will be the correct answer of this question. Move on to next question. Next question we have here, five hundred rupee have been send. जो फाइव हंड्रेड रुपी हैं वो भेज दिए गए। हैव बीन सेंट क्यों दिखा गया है? Have been spend, oh spend है, सेंट नहीं स्पेंड। स्पेंड, स्पेंड की थर्ड फॉर्म है। स्पेंड मीन्स होता है खर्च करना या व्यतीत करना। जो फाइव हंड्रेड रुपी हैं वो स्पेंड कर दिए गए हैं, खर्च कर दिए गए हैं। हैव बीन स्पेंट आ रहा है, क्यों आ रहा है हैव बीन? ये पैसिव वॉइस है। How many rupees have been spent, तो फाइव हंड्रेड। याद रखिए। अब यहाँ पे एरर क्या है? रुपी नहीं होगा, रुपीज होगा। क्या हो जाएगा? रुपीज हो जाएगा। तो इसलिए एरर कौन से पार्ट में हो जाएगा हमारा? एरर हो जाएगा बी, यानी कि रुपी में एरर है, रुपी नहीं होगा, रुपीज होगा। फाइव हंड्रेड की बात चल रही है, वन रुपी बोलेंगे, लेकिन अगर मोर देन वन आ रहा है तो क्या हो जाएगा? रुपीज हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है he does not like the sceneries of Mysore. तो मैसूर की सीनरीज को पसंद नहीं करता, एरर बताना है पार्ट में। He does not like the scene of Mysore होगा, क्या होगा? सीन ऑफ मैसूर होगा, ना कि सीनरीज होगा, ठीक है। तो एरर कौन से पार्ट में हो जाएगा हमारा? सॉरी, जो सीनरीज है, सीनरीज नहीं होगा, प्लूरल क्या होता है? इसका जब एक्चुअल वर्ड की बात करें तो सीनरी होता है। सीन से क्या बनेगा? सीनरी।
S C E N E R Y, ठीक है, सीनरी होगा। क्या हो जाएगा? सीनरी हो जाएगा, ना कि सीनरी। सीनरी, सीनरी का जो है प्लूरल नहीं होता है, इसलिए सीनरी ना होके क्या हो जाएगा? सीनरी होगा। तो ऑप्शन नंबर यानी कि जो हमारा ए है ये गलत है। कहने का मतलब एरर हमें बताना है इस एक्सरसाइज में, तो सीनरीज की जगह क्या होगा? सीनरी होगा। जो वो पसंद नहीं करता है क्या? सीनरी, मैसूर की जो सीनरी है उसको पसंद नहीं करता। Next question we have question number six, the Australian team defeated the Pakistani team by an inning. तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, जो ऑस्ट्रेलियन टीम है उसने डिफीट किया पाकिस्तानी टीम को बाय, अब बताना है तो अगर बात करें एन इनिंग करके दे रखा है तो ऑस्ट्रेलियन गलत है, दी ऑस्ट्रेलियन डिफीटेड गलत है, दी पाकिस्तानी टीम गलत है, ना इनमें कोई गलत नहीं है। अगर बात करें तो एन इनिंग गलत है। अब ध्यान दीजिएगा इनिंग ना होके इनिंग का शुद्ध रूप क्या होता है? इनिंग्स होता है। क्या हो जाएगा? इनिंग्स हो जाएगा। अब ये आईएनजी हम नहीं लगा रहे हैं, आप ये मत समझिए कि हमने लगाया है। इनिंग जैसे मीटिंग होती है वैसे ही इनिंग भी है, तो इनिंग्स बोला जाता है, टीम बाय एन इनिंग्स। तो यहाँ पे जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, एरर कौन से पार्ट में है? डी वाले में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, she always play, she always plays the part of a hero in a film. वो जो है हमेशा पार्ट यानी कि करती है, रोल निभाती है किसका? हीरो का फिल्म में। तो आपको एरर बताना है, always plays the part of a hero, no error. अब ध्यान दीजिएगा सी है तो हीरो कैसे हो जाएगी, तो ये वाला तो नहीं चल रहा है, एम्बिगिटी वाला तो ऐसा कुछ है नहीं इसमें। तो अगर बात करें तो सी है तो क्या होगी, आपको पता है सी हीरो की जगह क्या हो जाएगा, हीरोइन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, हीरोइन हो जाएगा। तो एरर हमारा हीरो में है, तो ऑप्शन नंबर जो सी है इसका वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। एट्थ नंबर का क्वेश्चन है। फिर से कह रहा हूँ, अगर आपको एक्सप्लेनेशन पसंद आए, आपको लेवल ऑफ क्वेश्चंस पसंद आए तो एक लाइक और एक शेयर जरूर कीजिएगा। He is my wife in black sari, he is my wife in black sari. तो अब इसमें हमें बताना है एरर। क्वेश्चन नंबर एट्थ, ध्यान दीजिएगा, अगर वाइफ की बात हो, अगर वाइफ की बात हो तो ही कैसे हो जाएगा, ये तो आप लोग भली भांति जानते हैं। वाइफ की बात हो तो ही कैसे होगा, क्या होगा, सी होगा, ठीक है। तो एरर क्या है, शी इज माई वाइफ होना चाहिए था, she is my wife in a black sari, जो ब्लैक साड़ी में है वो मेरी वाइफ है, कहने का मतलब है। तो ही ना होके यहाँ पे क्या होना चाहिए था, सी होना चाहिए। तो एरर किस में है, ही इज में, यानी कि ही वाले पार्ट में। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। Her wife, her wife does her work very well, जो उसकी वाइफ है उसका काम बहुत अच्छे से करती है, ठीक है।
अब ध्यान दीजिएगा, वाइफ नाउन है, वाइफ क्या है, नाउन है, और डज यहाँ पे वर्ब है, कौन से टेंस की है, प्रेजेंट इंडेफिनिट की, जिसमें एस या ई एस आता है, कौन से टेंस की हो जाती है, प्रेजेंट। सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ जो है वर्ब की फिफ्थ फॉर्म यूज की जाती है। फिफ्थ फॉर्म मीन्स वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में जब हम एस या ई एस लगाते हैं, टेंस पे आधारित जो वीडियोज बना रखी है उनमें बता रखा है हमने। और रही बात हर वर्क, वर्क क्या है, नाउन है, तो ये एडजेक्टिव है, फिर से ये पजेसिव एडजेक्टिव है। अब वेरी वेल क्या है, किसकी विशेषता बता रहा है, हमारा जो है वर्क है इसकी विशेषता बता रहा है। वर्क की जब विशेषता कोई बताए तो वो क्या हो जाएगा, एडवर्ब हो जाता है। तो वर्क वेल तो करता है, लेकिन उससे भी वो एडवर्ब वेल है तो उसकी भी विशेषता बता रहा है, ये अनदर एडवर्ब हो जाएगा वेरी वर्ड। तो ये अगर बात करें इस क्वेश्चन में हर वाइफ, अब देखिए हर वाइफ नहीं होगा, लड़के की वाइफ होगी ना, लड़की की वाइफ तो नहीं होगी। और ये हर जो है गर्ल्स के लिए यूज होता है। सी ही का क्या होता है, ही का पॉजिटिव जो है हिज होता है। सी का क्या होता है, हर होता है। सी का क्या होता है, हर होता है। आई का माई होता है। यू का योर होता है, ठीक है, यू का क्या होता है, योर होता है। दे का दियर होता है, दे का क्या हो जाता है, दियर हो जाता है। जहाँ पे दे मिले तो उसका क्या हो जाएगा, दियर हो जाएगा, ठीक है। दे का क्या हो जाएगा, दियर हो जाएगा, दे का हो जाएगा दियर। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। वी का क्या हो जाता है, और हो जाता है, वी लव our country करके आपने देखा होगा, ये पॉजिटिव एडजेक्टिव है, ठीक। तो ये आपको पता होगा, अगर नहीं पता है तो इस पे भी हमने वीडियो बना के पॉजिटिव एडजेक्टिव और पॉजिटिव प्रोनाउन पे एक्सरसाइज के बेस पे वहाँ पे समझाया गया है, तो उसको भी आप वॉच कर सकते हैं। ग्रामर वाली प्लेलिस्ट में आपको उसके लिए जाना पड़ेगा। तो अगर बात की जाए तो हर वाइफ ना होगा, क्या होगा, हिज वाइफ होगा। क्या होगा, हिज वाइफ होगा। तो एरर कौन से पार्ट में हो गया, पार्ट वन में हमारे पास यहाँ पे एरर हो गया, ठीक है। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। The tables wood, the tables wood is of very poor quality. जो टेबल्स का, जो टेबल का जो लकड़ी है, जो टेबल की जो लकड़ी है, यानी कि जिस लकड़ी से टेबल बना है वो बहुत पुअर क्वालिटी का है, ठीक है, बहुत पुअर क्वालिटी का है। अब बताना है कि इसमें एरर कौन सा। देखिए जब हम बात कर रहे हैं एपोस्ट्रोफी की बात करें, जब संबंध बताने की बात की जाए, ठीक है, जब पजेज, प, ये पजेशन की बात की जाए, कहीं ना कहीं पजेज, पजेशन ही यहाँ पे दिखाया जा रहा है, ठीक है। किसकी वुड है, टेबल की। तो हमने बताया था दो तरीके से बनता है, एक तो ऑफ लगता है, एक एपोस्ट्रोफी लगता है। अब ये जो ऑफ और एपोस्ट्रोफी है, इसका मतलब होता है किस सेंस में संबंध बताने के लिए, का, के, की जैसे बोला जाता है, ठीक है। जैसे आप बोलते हैं my school's name is, school name is नहीं होता है, otherwise the name of my school. अब ऐसे आप बोलते हैं, दो चीज़ें होती है ना, देखिए एक माय फादर्स नेम, यहाँ पे अगर एस ना लगे तब तो अनर्थ हो जाएगा, अर्थ का तो पिताओं का नाम हो जाएगा। माय फादर्स नेम इज, आपने बुक में देखा होगा माय फादर नेम इज, मेरा पिता नाम है, ऐसा नहीं है, माय फादर्स मेरे पिता का नाम है, तो जो आप लिखते हैं। फिर उसके बाद दूसरा इसको लिखें तो कैसे बना सकते हैं, the name of my father is, the name of my father is करके आप लिखते हैं, ठीक है। तो अब देखिए सेंस हमारा वही है, मीनिंग वही है, पिता का नाम है, मेरे पिता का नाम है, the name of, of means काके की के लिए my father is, मेरे पिता का नाम है, दोनों सेंस बनते हैं। लेकिन अब कहाँ पे बनता है ये सेंस, आपको ये ध्यान देना होगा। जब नॉन लिविंग की बात आती है तो एपोस्ट्रोफी वाला वहाँ पे अप्लाई नहीं होता है, जैसे यहाँ पे हो रहा है। ये किसके साथ होता है, सिर्फ ये एपोस्ट्रोफी वाला एस जो यूज होता है ये लिविंग बीइंग के साथ होता है, यानी कि लिविंग बीइंग का मतलब है जिनमें जीवन होता है, ठीक है, सजीवों के साथ होता है, लिविंग बीइंग के साथ होता है ये वाला एपोस्ट्रोफी एस वाला। और नॉन लिविंग के साथ क्या होता है, ऑफ का यूज किया जाता है। नॉन लिविंग थिंग्स के साथ किसका यूज किया जाता है, ऑफ का। और लिविंग बीइंग के साथ दोनों का यूज किया जाता है, ऑफ का भी एपोस्ट्रोफी का भी, ध्यान रखिएगा। तो एरर कौ-, कौन से पार्ट में हमारा, अब तो समझ में आ ही गया होगा, टेबल से वुड ना होके the wood of the table होगा, the wood of the table होगा, इसलिए द टेबल्स वुड में हमारा क्या है, एरर है, यानी कि टेंथ का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर, अ, ए हो जाएगा, दी वुड ऑफ टेबल हो जाएगा। तो पॉजिटिव जब हम बनाते हैं तो उसके लिए हम क्या लगाएंगे, ऑफ लगाएंगे नॉन लिविंग थिंग्स के लिए, ना कि एपोस्ट्रोफी। उम्मीद करता हूँ एक्सप्लेनेशन भी आपको पसंद आ रहा होगा। Everything's beauty does not last long, हर किसी चीज़ की जो ब्यूटी है समाप्त नहीं होती है, कहने का मतलब लास्ट लॉन्ग। तो everything's beauty does not last, does not last, last नहीं होती है, लॉन्ग का कहने का मतलब है। तो इसमें अब बताना है कि एरर कौन से पार्ट में, एवरीथिंग्स ब्यूटी। आप इस सेंटेंस को दो तीन बार पढ़िए, एरर खुद ही पहचान लेंगे। एवरीथिंग्स ब्यूटी तो क्या होगा, मैंने अभी बताया जब अन्य चीज़ों की बात की जाए तो वहाँ पर अपोस्ट्रोफी ये वाला एस नहीं लगेगा, वहाँ पे क्या लगेगा, द ब्यूटी ऑफ एवरीथिंग होगा, द ब्यूटी ऑफ एवरीथिंग होगा। क्या होगा, द ब्यूटी ऑफ एवरीथिंग होगा। तो इसलिए जो हमारा यहाँ पे एवरीथिंग्स ब्यूटी है ये इनकरेक्ट है। तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए में एरर है। एरर क्या है, यहाँ पे होना क्या चाहिए, द ब्यूटी ऑफ एवरीथिंग होना चाहिए, द ब्यूटी ऑफ एवरीथिंग होना चाहिए, द ब्यूटी ऑफ एवरीथिंग होना चाहिए, ठीक। अब देखिए ये तो इस क्वेश्चन की बात होगी। अब जो ब्यूटी है इसका वाई हटते ही हमने बताया था, जब वाई हटता है तो या तो आई ई आता है जब फिफ्थ फॉर्म बनाते हैं, जैसे आपने देखा होगा ट्राई, ट्राई में से हमने देखो टी आर वाई, वाई हटाया तो इसकी फिफ्थ फॉर्म हम बनाते समय क्या करते हैं, टी आर आई ई आ जाएगा, वाई हटेगा तो आई ई आ जाएगा और ऐसे लग जाएगा ट्राइज। तो ऐसे ब्यूटी में से जब हम इसका एडजेक्टिव बनाते हैं, ब्यूटी क्या है, सुंदरता है, और जिसके अंत में ता प्रत्यय लगता है आपको पता है वो क्या है, भाववाचक संज्ञा है। उदारता, कर्मठता, इस टाइप से आपने पढ़ा भी होगा। इससे अलावा भी मैंने बताया था कम्युनिटी, सोसाइटी, जिसके अंत में टी वाई मिल जाए वो एब्स्ट्रैक्ट नाउन होगा। मैंने इससे पहले आज की वीडियो में ही बता रखा है। तो ब्यूटी का अगर एडजेक्टिव बनाएंगे तो ब्यूटीफुल हो जाएगा।
फुल को इसमें ऐड करेंगे। जब ऐड करते हैं तो हमने बताया था दो वर्ड एक साथ हम जोड़ रहे हैं, जब सफिक्स उसमें जोड़ते हैं फुल या लेस, तो फुल जो है उसमें डबल एल होता है, लेकिन जब जैसे ही हम जोड़ते हैं तो एक एल का क्या हो जाएगा, ओमिशन हो जाएगा, लोप हो जाएगा। जैसे आपने देखा होगा वेलकम वाले में भी वेल और कम दो अलग-अलग वर्ड होते हैं, लेकिन जब जोड़ा जाता है एक इसका एल का क्या हो जाता है, यहाँ पे ओमिशन हो जाता है। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number twelfth, I have checked this month calendar. मैंने चेक कर लिया, आई हैव चेक्ड, कौन सा टेंस है, प्रेजेंट परफेक्ट है। जब कभी भी आपको हैज, हैव, हैड दिख जाए या विल हैव दिख जाए और यहाँ आपको मॉडल एक्चुअली दिख जाए, can have, could have, may have, should have, would have, इन सब के साथ कौन सी फॉर्म यूज करते हैं हम, वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज करते हैं। और इनके साथ अगर बीन आ जाए तब फिर ये पैसिव हो जाएगा, तब भी वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज करेंगे। बीन के साथ अलग-अलग सेंस बनते हैं, ये भी हमने वीडियोस बना रखी हैं। हर एक टॉपिक को अगर बात करें, इतनी बेसिक से बेसिक यहाँ पे ग्रामर की वीडियोस बनाई गई हैं, लेकिन डिपेंड करता है कि आपके पास समय है, आप इंटरेस्टेड हैं सीखने के लिए तो सीख सकते हैं। ग्रामर एक दिन का काम नहीं है, फिर से बोल रहा हूँ, अपने भी 10 से 12 सालों का एक्सपीरियंस है जो यहाँ पे हम शेयर करते रहते हैं। तो एरर बताना है, I have checked this month calendar, तो इसमें एरर क्या होगा, तो I have checked this month calendar, तो क्या एरर होगा इसमें, एरर ये हो जाएगा जो एपोस्ट्रोफी है कब प्रयोग होगा इसमें। अब प्रयोग कहाँ पे होगा, अगर बात करें I have checked this month's calendar, इस महीने का कैलेंडर, तो मंथ कैलेंडर नहीं होगा, मैं फिर से बता रहा हूँ, इस महीने का कैलेंडर हमने चेक कर लिया, तो ये सी ऑप्शन जो है करेक्ट होगा, एरर इसी पार्ट में। He is no of the best student in the class. अब देखिए कुछ अटपटा सेंटेंस लग रहा है, he is no of the best student in the class, तो एरर बताना है। नो ऑफ द नहीं होता है, क्या होता है, एरर क्या है यहाँ पे, नो ऑफ द नहीं होगा, वन ऑफ द होगा। वन ऑफ द के बात करें तो one of the best students होगा। अब देखिए यहाँ पे पहली चीज़ मुझे ऐसा लग रहा है ये टाइपिंग एरर है, वन ऑफ द होगा, ठीक है, वन ऑफ द है। अगर ऑप्शन में हमारे पास नो ऑफ द दिया नहीं है तो वन ऑफ द है, अब इसको वन ऑफ द कर लीजिए। He is one of the best student in the class. अब देखिए जब कभी भी वन ऑफ द आ जाए, वन ऑफ द आ जाए तो इसके बाद प्लूरल नाउन लगेगा। कौन सा नाउन लगेगा, प्लूरल नाउन लगेगा, जो कि हमारे पास क्या है, स्टूडेंट है, स्टूडेंट ना होके स्टूडेंट्स हो जाएगा। अब बहुत सारे एक बेस्ट स्टूडेंट का हमारा कलेक्शन है। अब इसको ऐसे कैसे मानेंगे आप, तो आप कैसे मानेंगे इसको? बेस्ट स्टूडेंट का एक हमारी पोटली है, मान लो बेस्ट स्टूडेंट जितने हैं उनको हमने एक उसमें रख दिया, एक ग्रुप में, उनमें से एक की बात की जा रही है, ठीक है। तो बेस्ट स्टूडेंट्स हो जाएगा ना, बहुत सारे हैं उनमें से किसी एक की बात हो रही है। तो he is one of the best students in the class, वो जो क्लास में जो बेस्ट स्टूडेंट्स हैं उनमें से एक है। तो एरर कौन से पार्ट में है समझ गए होंगे, ही इज़ वन में जो है एरर नहीं है, एरर है बी में, द बेस्ट स्टूडेंट में। द बेस्ट स्टूडेंट ना होके क्या हो जाएगा, बेस्ट स्टूडेंट्स हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी जो हमारा है उसमें एरर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, he lives in Delhi, one of the major city in India. वो दिल्ली में रहता है जो कि मेजर सिटी है। तो अब देखिए one of the major city, तो यहाँ पे क्या होगा, फिर से हमने बोला कि जब प्लूरल की बात करें वन ऑफ द आ जाए तो वन ऑफ द के साथ क्या आता है, सिटीज होगा ना कि सिटी। तो सिटी का प्लूरल क्या हो जाएगा, सिटीज हो जाएगा, वाई हटेगा आई एस लग जाएगा। तो एरर कौन सा है, कौन से पार्ट में है, एरर हो जाएगा one of the major city में, ठीक है, सिटीज होगा। नेक्स्ट देखिए, see shall we go for walking in the party, shall we go for walking in the party. अब देखिए शैल से स्टार्ट हो रहा है, पहली चीज़ तो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क आना चाहिए मेरे हिसाब से, तो पहला एरर ये है, ठीक है। अब बात करते हैं इसमें एरर बताना है, shall we go for walking in the party, तो इस क्वेश्चन में हम बताना है कि एरर कहाँ पे है। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टींथ में बताना है shall we go for walking in the party. तो देखिए यहाँ पे क्या है, shall we go for go for a walk in the party होगा, क्या होगा, गो फॉर अ वॉक होगा, go for a walk in the party. तो जो है एरर कौन से उसमें हो जाएगा, फॉर वॉकिंग वाला जो है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, I do not like, I do not like these kind of novels, I do not like these kind of novels, these kind of novels. तो क्या एरर कौन से पार्ट में है ये बताना है, मुझे पसंद नहीं है इस प्रकार के नोवेल। तो these kind of ना हो गया, these kinds of हो जाएगा, क्या हो जाएगा, these kinds of हो जाएगा, ना कि काइंड ऑफ। काइंड तो दयालु से मतलब है, ठीक है, kinds of novels. Next question हमारे पास है, the teacher gave her punish punishness for telling a lie. तो पनिशनेस नहीं होगा, आपको पता है, आपको अजीब सा लग रहा होगा पढ़ने में भी, आपने देख लिया होगा। अगर मैं कह रहा हूँ कि अगर आपको एरर फाइंड करना है तो आप एक दो बार रीड करिए उसी सेंटेंस को, ईजिली आप फाइंड आउट कर सकते हैं, क्योंकि इतना जो है इंटरनल जो हमारे हर्बर्ट स्पेंसर साहब ने कहा है, विवेकानंद जी ने कहा है, इन्होंने कहा जो अंदरूनी हमारी शक्तियाँ, आंतरिक जो इंटरनल जो पावर्स हैं उनका क्या है, बाह्य जीवन से सामंजस्य स्थापित करना, वही शिक्षा है। सारी चीज़ें हम सीखते नहीं हैं, बहुत सारी चीज़ें हमारे अंदर खुद रहती हैं, उनको एक दिशा चाहिए होती है, एक मार्ग चाहिए होता है। जैसे पानी बहता है, फर्श में पानी गिर जाता है तो उसको जैसे जैसे आप दिशा देंगे वैसे वैसे जा सकता है। कभी आपने देखा होगा फर्श में पानी गिराना, फिर उंगली से ऐसे ऐसे उसको फेरना, फिर आपको पता चल जाएगा जिस दिशा में आप ले जाना चाहें वहाँ वो जा सकता है। तो हमारी इंटरनल पावर्स को भी एक डायरेक्शन की आवश्यकता होती है। जो बहुत सारे साथी आप हम में से जो यहाँ पे मैं देखता हूँ कमेंट करते हैं कि ये करना है वो करना है, मैं पहले दिन से ही कह रहा हूँ कोई भी आपको आपके लक्ष्य को नहीं दिला सकता, उसके लिए आपको आगे आना होगा और वो एक आपको गाइडेंस दे सकता है। प्रॉपर गाइडेंस में आप आगे बढ़ें तो जो है अपने लक्ष्य को ईजिली आप प्राप्त कर सकते हैं। तो पनिशनेस नहीं होता, पनिशनेस कोई वर्ड नहीं है, ठीक है, पनिशमेंट होता है। पनिश से क्या बनेगा, पनिशमेंट होता है। तो हर पनिशेस करके जो बी ऑप्शन है यहाँ पे इसमें एरर है और होना क्या चाहिए, पनिशमेंट होना चाहिए। Punishment, her punishment, the teacher gave her punishment, teacher ने उसको क्या दी, सजा दी, नाउन है ये। पनिशमेंट क्या है, क्या दी उसे, सजा, पनिशमेंट। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर एटीन है, they are surprised by their strange behaviours. वो सरप्राइज्ड हैं, वो अचंभित हैं या आश्चर्यचकित हैं उस, उनके अजीब अजीबो गरीब जो है व्यवहार के लिए। बिहेवियर्स में आप देखिए दो आते हैं, एक देखिए आपको जो आज की डेट में इंग्लिश देखने को मिलती है ना, उसमें आप एक तो V I R O R देखते होंगे, एक ओ यू आर होता होगा। तो ये जो ये आई ओ आर है ये अमेरिकन है, ओ यू आर वाला ब्रिटिश है। ऐसे ही कलर में आपने देखा होगा C O L O U R और C O L O R, तो ये जो है यू आर वाला जो है यू के यूनाइटेड किंगडम वाली है और ये यू एस वाली है, ठीक है। और अधिकतर जो करेक्ट माना जाता है अगर हम बात करें ग्रामर में, वैसे तो होने को दोनों करेक्ट हैं, लेकिन जो अगर बात की जाए कभी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आता है तो इस वाले को करेक्ट माना जाता है, तो ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पे भी बिहेवियर्स है। अब बिहेवियर की बात करें, ओ यू आर आ रहा है, बिहेवियर क्या है, नाउन है, व्यवहार होगा, तो बिहेवियर्स नहीं होकर क्या हो जाएगा, बिहेवियर हो जाएगा। क्योंकि जब बात करें ओ यू आर आ रहा है, व्यवहार आ रहा है, व्यवहार क्या है, इसको यानी कि फील किया जा सकता है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन है और उसका प्लूरल नहीं बनेगा, बिहेवियर्स नहीं होगा, बिहेवियर होगा, तो ऐसे इसमें से हट जाएगा। एरर हमारे कौन से पार्ट में है, एरर हमारे पास जो ऑप्शन नंबर सी है इसमें है, तो इसलिए करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। इस वीडियो की अगर बात करें तो लास्ट क्वेश्चन है नाइनटीन नंबर का, और ज़रूर बताइएगा वीडियो आपको कैसी लगी, और अगर वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर छोड़िएगा अपनी ओर से, और अपने साथियों के साथ भी शेयर कीजिएगा अगर आप चाहते हैं कि इसी टाइप की वीडियो जो है आपका भाई यहाँ पे रेगुलर लेके आए, ठीक है। द चिल्ड्रन सॉ, बच्चों ने देखा, बच्चों ने क्या देखा, और सीप, एक भेड़ देखा इन दी फील्ड, फील्ड में। नो एरर, कौन से पार्ट में एरर है, अगर नहीं है तो हम्म, तब तो आपको क्या कर देना है, नो एरर कर देना है।
तो क्या हो जाएगा, the children saw a sheep. तो यहाँ पे क्या होगा, चिल्ड्रन सॉ शीप होगा, और शीप की जगह क्या हो जाएगा, चिल्ड्रन सॉ शीप हो जाएगा, यानी कि भेड़ को देखा उन्होंने। तो अगर अब देखिए एरर हमारे कौन से पार्ट में हो गया, पार्ट नंबर टू में हमारे एरर हो गया। लेकिन अगर बात करें इसमें, अब ये जो सॉ है, जाते जाते यहाँ पे कुछ कॉन्सेप्ट बता के जाते हैं। लुक, वॉच और सी, आपने तीन वर्ड देखे होंगे और तीनों की मीनिंग आपको एक जैसी लगती होगी देखना। ऐसे दो वर्ड और बताऊं, हियर और लिसन भी होते हैं, हियर और लिसन भी होते हैं। तो ये ध्यान दीजिएगा, जो जो सी है, सी आप नहीं देख रहे हैं, ये आपको दिखाई दे रहा है। सी का मतलब है सडनली कोई चीज़ हो जाना, अचानक से, ऑल ऑफ अ सडन बोलते हैं, या सडनली जो चीज़ होती है उसके लिए यूज होता है। तो क्या हो जाएगा, अगर सौ की बात करें तो आपने देखा, आपने, आप कहते हैं ना आई सॉ यू यस्टरडे, मैंने कल आपको देखा, मैंने कल आपको देखा, इसका मतलब ये तो नहीं कि मैं आपको वहाँ देखने आया था। तो आई सॉ यानी कि सडनली मैंने आपको देखा। वॉच कहाँ पे यूज करते हैं, वॉच वहाँ पे करते हैं जिसको हम टाइम के साथ एक ड्यूरेशन में हम किसी चीज़ को देखते हैं तो वहाँ पे वॉच करते हैं। जैसे I watch television, I watch movie, I look movie या आई सी मूवी नहीं बोलते हैं, वो तो स्पोकन हो जाएगा खाली फिर अगर इस टाइप का बोल रहे हैं तो आप। तो आई वॉच मूवी, ठीक है, आई वॉच टेलीविजन, इस टाइप से आप बोलते हैं। लुक का मतलब क्या होता है, लुक का मतलब दो चीज़ें होती है, देखना भी होता है, झलक टाइप का ग्लिम्स जिसको बोलते हैं, ठीक है, और लुक का मतलब होता है लगना। जैसे you look good, you look good, you are looking good बोल देते हैं बहुत साथी, बहुत सारे साथी। तो स्पोकन में करेक्ट है लेकिन ग्रामेटिकली करेक्ट नहीं है। ये कुछ वर्ड हैं जिनमें आईएनजी नहीं लगता है, और आईएनजी लगते ही ये क्या बन जाते हैं, नाउन बन जाते हैं, ये जीरंड बन जाते हैं। क्या बन जाते हैं, जीरंड बन जाते हैं। जैसे मीट में आईएनजी लगा तो मीटिंग हो गया, बैठक बन जाती है। अंडरस्टैंड में आई लग, आईएनजी लगा तो अंडरस्टैंडिंग यानी कि समझ बन जाती है। थिंक में आईएनजी लगा थिंकिंग यानी कि सोच बन जाती है। लुकिंग भी ऐसी ही है, तो यू लुक गुड होता है। इसका अगर कंटिन्यूस फॉर्म भी आप देखेंगे तो यू लुक गुड होगा, आप अच्छे लगते हैं कहने का मतलब, ठीक। तो लिसन और हियर में भी यही है। लिसन आपका अटेंशन की आवश्यकता होती है, जैसे मैं अभी वीडियो यहाँ पे बना रहा हूँ और आपके अटेंशन की यहाँ पे आवश्यकता है, ना कि हियर करना। हियर करना क्या है, ऊपर ही ऊपर सुनना, एक कान से सुना दूसरे कान से निकाल दिया। ये आप सुन नहीं रहे हैं, आपको सुनाई दे रहा है। जैसे अब मैंने कहा देख नहीं रहे हैं, दिखाई दे रहा है, तो सुन नहीं रहे हैं, सुनाई दे रहा है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो जो है आपको पसंद आई होगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you, thank you so much.